हमारी उंगलियाँ और व्यक्तित्व। उंगलियों से व्यक्तित्व की बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ हमें मिल जाती हैं। देखिए मित्रों, ये होती है हमारी पहली उंगली जिसे हम तर्जनी कहते हैं, ये है दूसरी जिसे हम मध्यमा कहते हैं, और ये है तीसरी उंगली जिसे हम सूर्य की उंगली, अनामिका उंगली कहते हैं। जब तीसरी उंगली अनामिका पहली उंगली से थोड़ी सी बड़ी हो जाए, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, तो अगर तीसरी उंगली जब बड़ी हो जाती है पहली उंगली से, व्यक्ति कला निधान हाथ कहा जाता है उस जातक का, और ऐसे जातक अपने जीवन में शनै शनै प्रगति प्रगति कर जाते हैं। उसी प्रकार यदि पहली उंगली और तीसरी उंगली बिल्कुल करीब करीब समान ही ऊंचाई की हो, बिल्कुल समान ऊंचाई की हो, तब ऐसे व्यक्ति के जीवन में एक रूपकता आ जाती है। जैसा अगर मान लीजिए कि व्यक्ति अमीर पैदा हुआ है, पूरे जीवन वो अमीर बने रहता है, उसी प्रकार यदि व्यक्ति गरीब हो जाए तो व्यक्ति पूरे जीवन गरीब बना रहता है। तीसरी स्थिति को समझते हैं। जब पहली उंगली ज़्यादा बड़ी हो जाए, पहली उंगली, दूसरी पिक्चर ले लेते हैं, जब पहली उंगली ज़्यादा बड़ी हो जाए तीसरी उंगली से, और इस प्रकार हाइट ले ले पहली उंगली तीसरी उंगली से, तब तर्जनी बड़ी अगर हो जाती है तो ये ज्ञान की उंगली है, इसमें हमें ज्ञान की अच्छी प्राप्ति होती है, व्यक्ति तत्वज्ञ हो जाता है और लीडरशिप क्वालिटी, उसे नेतृत्व क्षमता बहुत अच्छी आ जाती है। पहली उंगली और दूसरी मध्यमा लगभग अगर बराबर हो जाए, लगभग बराबर हो जाए, तो व्यक्ति राजनीति के क्षेत्र में बहुत अग्रणी हो जाता है। जानकारी आपको पसंद आए मित्रों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाइए। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।